हेलो भाई लोग, बहुत बहुत स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज हम फिर से लेके आ गए हैं Tonzo L S five two five का वीडियो लेके। और आज हम इस वीडियो पे करने वाले हैं Tonzo L S five two five का सबसे बड़ा स्क्रीन टेस्ट। तो गाइज़ यहाँ पर जो है आपको पता है कि इसका जो है मैंने अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियो अपने चैनल पे बहुत महीने पहले डाल रखा था। 200 इंच का भी स्क्रीन मैंने बना के जो है आप लोगों को दिखाया था और उस वीडियो में मैंने कहा था कि भाई लोग आपको अगर 300 इंच का स्क्रीन चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और कमेंट में लिखिए 300 इंच स्क्रीन। तो बहुत से भाइयों ने जो है 300 इंच का स्क्रीन कमेंट किया था, यानी कि बहुत से भाई चाहते थे कि इस प्रोजेक्टर का मैं 300 इंच का स्क्रीन वीडियो लेके आऊँ। फाइनली ये प्रोजेक्टर जो है हमारे पास में आ चुका है और इसे भेजा है ट्रेंडिंग गैजेट ने हमारे पास दोबारा से। और इस प्रोजेक्टर का हम करने वाले हैं आज सबसे बड़ा स्क्रीन का टेस्ट। तो दोस्तों क्या ये प्रोजेक्टर 300 इंच से भी बड़ा स्क्रीन करेगा? सबसे पहले मेरे दिमाग में यही था, क्योंकि A K seven max projector जो है वो तीन सौ, साढ़े तीन सौ इंच स्क्रीन जो है क्रिएट कर रहा था। ऐसे में मुझे बहुत इंटरेस्ट था कि क्या मैं इस प्रोजेक्टर से साढ़े तीन सौ इंच या तीन सौ इंच से बड़ा स्क्रीन क्रिएट कर सकता हूं या नहीं। तो भाई वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पर जो है फुल रिव्यू 300 इंच स्क्रीन या फिर साढ़े तीन सौ इंच स्क्रीन, जितने भी बड़े स्क्रीन हो रहा है नहीं हो रहा है, सारा चीज़ जो है इस वीडियो में कंप्लीट आपको जानने को मिलेगा। प्रोजेक्टर का स्क्रीन कैसा है, बड़े स्क्रीन में ब्राइटनेस कैसा है, पिक्चर क्वालिटी कैसी है, साउंड क्वालिटी कैसी है, सारा चीज़ जो है इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल जानकारी मिलेगी। तो भाई वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। चैनल पे नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई मेहनत देखो मेरा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह का interesting review video, projector review हो, स्क्रीन रिव्यू हो या फिर गैजेट रिव्यूज़ के वीडियो जो है मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ। तो भाई वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस प्रोजेक्टर का स्क्रीन टेस्ट।
Audio Jungle. Audio Jungle.
तो गाइस जैसे कि मैंने कहा कि इस प्रोजेक्टर में मेरी ज़्यादा इंटरेस्ट था, मैं सोच रहा था कि ये जो है साढ़े तीन सौ इंच स्क्रीन या फिर तीन सौ से बड़ा इंच का स्क्रीन क्रिएट करे, मगर भाई ये जो है हो नहीं पाया। प्रोजेक्टर का जो लेंस है, फोकल, फोकस एडजस्टिंग लेंस जो है वो भाई 300 इंच के स्क्रीन में ही फिक्स हो गया, यानी कि उससे बड़ा स्क्रीन अगर मैं प्रोजेक्टर को पीछे करता था तो भाई ब्लर आता था। तो इस वजह से जो है ये प्रोजेक्टर 300 इंच से ऊपर का स्क्रीन क्रिएट नहीं कर सकती है। तो यहाँ पर जो मेरा इंटरेस्ट था वो थोड़ा सा कम हो गया, मगर भाई ये 300 इंच के स्क्रीन में भी जो ब्राइटनेस आपको देता है और इसकी जो पिक्चर क्वालिटी होती है भाई इम्प्रेसिव। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि 300 इंच की स्क्रीन में भी इसका जो पिक्चर का क्वालिटी है, क्योंकि काफ़ी दिन हो चुके हैं इस प्रोजेक्टर को मैंने रिव्यू किए तो मेरे दिमाग में उतना कुछ था नहीं। हाँ पता था कि इसका जो ब्राइटनेस है काफ़ी अच्छा है और इसका पिक्चर क्वालिटी वगैरह भी काफ़ी अच्छा है, तो ये क्या 300 इंच की स्क्रीन में भी उस चीज़ को मेंटेन कर पाएगा या नहीं। तो भाई जब मैंने इसको प्ले किया, यूट्यूब पे मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे, तो भाई मुझे जो है काफ़ी पसंद आया इसकी पिक्चर क्वालिटी, ब्राइटनेस एकदम ज़बरदस्त है। 300 इंच की स्क्रीन में भी ये जो है कहीं आपको कॉर्नर में कहीं पर भी जो है ब्लर नहीं देता है भाई। 300 इंच की स्क्रीन में भी आपको, आप अगर सही से इसको सेंटर में सेट करके अच्छे से की स्टोन करेक्शन वगैरह फोकस एडजस्टिंग अगर करेंगे तो भाई यहाँ पर आपको 300 इंच की स्क्रीन में भी कहीं पर भी आपको ब्लर नहीं दिखाई देगा। पूरे स्क्रीन पे आपको साफ एंड क्लियर पिक्चर दिखाई देगा। और जिस भी ब्राइटनेस में ये प्रोजेक्टर आ रहा है तो आपको 300 इंच की स्क्रीन में भी कहीं ब्राइटनेस की कमी नज़र नहीं आएगी। पिक्चर की सारी डिटेलिंग्स काफ़ी बारीकी से जो है आप देख सकते हैं। पिक्चर के जो कलर्स हैं वो इतने भी ज़्यादा डीप नहीं है, इतने भी ज़्यादा ब्लैक कलर, इतने भी ज़्यादा ब्लैक नहीं है कि आपको जो है यहाँ पर ब्राइटनेस की कमी नज़र आए। बहुत सारे प्रोजेक्टर ऐसे हैं जिसमें डीप कलर होते हैं जिसकी वजह से जो है कहीं ना कहीं ब्राइटनेस थोड़ी कम लगती है। तो इस प्रोजेक्टर में ऐसा नहीं है, आपको जो है एक्यूरेट कलर, एक्यूरेट पिक्चर जो है आपको देखने को मिलेगा। इतने बड़े स्क्रीन में भी आप जो है बहुत ही अच्छी पिक्चर का मज़ा ले सकते हैं। सो गाइस फाइनल वर्ड इस प्रोजेक्टर के लिए मैं कहूँ तो भाई ये प्रोजेक्टर जो है बड़ा स्क्रीन नहीं करता है, मगर हाँ ब्राइटनेस इसका काफ़ी अच्छा है। सबसे बढ़िया चीज़ इसका जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी अच्छा है। प्रोजेक्टर की जो साउंड है, इनबिल्ट स्पीकर जो दिया हुआ है वो भी काफ़ी बढ़िया है। तो भाई कुल मिला के अगर कहूँ, आप अगर 20-22 हज़ार में कोई प्रोजेक्टर लेना चाहते हैं बढ़िया ब्राइटनेस, बढ़िया पिक्चर क्वालिटी के साथ, तो भाई ये प्रोजेक्टर जो है आपके लिए बहुत ही अच्छा प्रोजेक्टर है। इसकी खासियत ये है कि 300 इंच के स्क्रीन के लिए आपको जो है लगभग 24 फीट से भी कम का डिस्टेंस लगेगा, जो कि इसको स्पेशल बनाती है। क्योंकि मैंने जितने भी प्रोजेक्टर अभी 300 इंच का स्क्रीन टेस्ट किया है, सारे के सारे जो प्रोजेक्टर हैं वो कहीं ना कहीं 24 से लेके छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस फीट, लगभग 26 फीट तक का जो है दूरी लेती है 300 इंच का स्क्रीन क्रिएट करने में। जबकि ये जो प्रोजेक्टर है लगभग 22 फीट के आसपास में आपको 300 इंच का स्क्रीन बना देती है। अब दोस्तों यहाँ पर इस प्रोजेक्टर लेने का जो रीज़न है, एक चीज़ और भी है, क्योंकि हम जो है अपने घर के लिए ले रहे हैं तो हमारा तो कमरा इतना बड़ा होगा नहीं कि 22 फीट का जो हॉल है नहीं है, नहीं होगा, तो हमको इतनी बड़ी स्क्रीन करने की ज़रूरत भी नहीं है। आप अगर इस प्रोजेक्टर से 150 से 200 इंच भी अगर क्रिएट कर देते हैं, आपके पास इतना जगह है, लगभग 17-18 फीट का अगर आपका हॉल है, तब भी जो है आपको बहुत ही बढ़िया पिक्चर क्वालिटी है, बहुत ही बढ़िया जो है एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको जो है मूवी, सिनेमास या फिर जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म के जो वेब सीरीज़ वगैरह होते हैं, जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म में मूवीज़ रिलीज़ होते हैं, तो आपको जो है पूरा फुल सिनेमा हॉल का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। सो गाइस ये था Tonzo L S five two five का स्क्रीन का टेस्ट। उम्मीद बहुत थी कि ये प्रोजेक्टर जो है साढ़े तीन सौ इंच का स्क्रीन शायद कर दे, क्योंकि जितनी ब्राइटनेस थी तो कर देता, मगर हो नहीं पाया। मगर 300 इंच स्क्रीन भी कोई छोटा मोटा स्क्रीन नहीं है और कोई भी अपने घर पे इतने बड़े स्क्रीन नहीं बना सकता। 300 इंच का स्क्रीन बनाने के लिए कहीं ना कहीं आउटडोर की ज़रूरत पड़ेगी और इसका जो ब्राइटनेस है आराम से जो है आप बाहर में कहीं पर भी, आप आईपीएल का सीज़न आ रहा है, बाहर में इस प्रोजेक्टर को सेट करके इतने बड़े स्क्रीन में क्रिएट कर सकते हैं और पूरी फैमिली, फ्रेंड और अपने पड़ोसी के साथ में भाई आईपीएल का मज़ा ले सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो यार, बहुत ज़्यादा मेहनत हो रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, अच्छे से अच्छे प्रोजेक्टर का रिव्यू लेके आऊँ और जो चीज़ सही है, जो चीज़ मुझे सामने नज़र आती है वही चीज़ आप लोगों को एक्सप्लेन करूँ, ताकि आप जब भी कोई प्रोजेक्टर ख़रीदें तो आपको ऐसा ना लगे कि भाई क्या खरीद लिया मैं। सो गाइस ये था Tonzo L S five two five का स्क्रीन टेस्ट वीडियो। उम्मीद है दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आपका कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।